हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कार्तिक मास की कहानी, पथवारी माता की कहानी। एक बुढ़िया थी, वह कार्तिक नहाने के जाने लगी। तब उसके बेटे ने अपनी पत्नी से कहा, माँ के लिए तीस लड्डू बना दो और कुछ खाने का सामान भी बांध दो ताकि पूजा पाठ करके माँ कुछ खा सके। तब बहू ने जल भुनकर तीस लड्डू बांध दिए और बुढ़िया कार्तिक नहाने के लिए चल गई, चली गई। नदी के किनारे कुटिया बनाकर रहने लगी। बुढ़िया रोज सुबह उठकर नहा धोकर पूजा पाठ करके जब लड्डू खाने बैठती, तब हनुमान जी बंदर बनकर उनके सामने प्रकट होते। तब बुढ़िया खुश होकर बंदर को लड्डू खिला देती। इस प्रकार वह रोज आकर बुढ़िया के लड्डू खा जाता। कार्तिक महीना समाप्त होने पर हनुमान जी प्रकट हुए और बुढ़िया की कुटिया महल बन गई। उस महल में धन दौलत व अन्न के भंडार भर गए। बुढ़िया निरोगी हो गई और बहुत धूमधाम से वह अपने बेटे के पास धन दौलत लेकर गई। तब वह बहू कहने लगी कि आगे अगले कार्तिक में मैं भी अपनी माँ को नहलाऊंगी। कार्तिक का महीना आया, उसने खूब सारा घी और मेवा डालकर लड्डू बनाए और अपनी माँ को तीस लड्डू बांध कर दिए और माँ कार्तिक नहाने गई। रोज सुबह सुबह उठकर लड्डू खाने बैठ जाती। तब हनुमान जी बंदर बनकर उनके सामने आते तो वह पत्थर मारकर कहती, मेरा पेट नहीं भरता, तुम्हें कहाँ से दूँ? इस प्रकार वह रोज सुबह सुबह खाने बैठ जाती। कार्तिक के समाप्त होने पर हनुमान जी प्रकट हुए और उसकी कुटिया कचरे के ढेर में बदल गई और बुढ़िया डूंकर बन गई। उसकी बेटी अपने पति से कहने लगी, कार्तिक महीना समाप्त हो गया है, मेरी माँ को बैंड बाजे के साथ धूमधाम से लेकर आओ। तब तो वह अपनी सास को लेने नदी किनारे गया। तब देखता है ना तो वहाँ सास है ना ही कुटिया की जगह रही है। तब हनुमान जी प्रकट होते हैं और कहते हैं, बेटा तुम्हारी माँ ने सत से कार्तिक नहाया था, पूजा पाठ करी थी, इसलिए तुम्हारी माँ पर कार्तिक देवता बस बरसे और बुढ़िया पापी मन से यहाँ रहती थी। इसने कार्तिक महीने में बेटी के घर का अन्न खाया, इसलिए कार्तिक देवता इस पर रुष्ट हो गए और यह डूकर बन गई। कार्तिक देवता जैसे माँ पर बरसे वैसे सब पर बरसे। हे महाराज, कार्तिक देवता सब पर मेहरबानी करना।
हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और सभी के साथ शेयर कीजिए।
कार्तिक देवता की दूसरी कहानी। एक सास थी, कार्तिक नहाने बाहर कोस जाती, बाहर कोस आती। बहू जो थी वह कठिया में पानी डालकर कहती, मन चंगा तो कठौती में गंगा। वहीं गंगा जी आ जाती और वह नहा लेती। एक दिन सासू की नत बह गई। घर पर बहू नहाई तो उसके कटड़े में आ गई। उसने निकाल कर रख दी। सास आई और उदास होकर बैठ गई।
बहू बोली, उदास क्यों बैठी हो? सास बोली, मेरी नत गंगा में बह गई। बहू बोली, मेरे हाथ में आ गई। सास बोली, कैसे? बहू, कटड़े में पानी डालकर कह देती हूँ, मन चंगा तो कठौती में गंगा। गंगा जी यहीं पर आ जाती है और उसी में तुम्हारी नत बहकर आई और मैंने ले ली। जैसी सास को आई किसी को ना आवे, जैसे बहू को आई सबको आवे। हे महाराज, कार्तिक देवता सभी पर प्रसन्न होए। पथवारी माता की कहानी। एक बुढ़िया थी, उसने अपनी बहू से कहा, तू दूध दही बेच कर आ। वह बेचने गई तो उसने रास्ते में देखा औरतें पीपल पथवारी सींच रही थी। उनको सींचता देखकर बहू ने पूछा, तुम यह क्या कर रही हो? औरतें बोली, हम पीपल पथवारी सींच रही हैं, इससे अन्न और धन होता है, बारह वर्ष का बिछड़ा हुआ पति मिल जाता है। बहू बोली, यदि ऐसी बात है तो तुम तो पानी से सींचती हो, मैं दूध से सींचूंगी। गुजरी रोजाना दूध दही बेचने नहीं जाती, वह रोजाना दूध तो पीपल में दही पथवारी में सींचती। सास दूध दही का दाम मांगती तो कह देती, महीना पूरा हो जाने पर दूंगी। कार्तिक का महीना पूरा हो गया। पूनम के दिन बहू पीपल पथवारी के पास जाकर बैठ गई। पथवारी ने पूछा, तू मेरे पास क्यों बैठ गई? बहू बोली, सास दूध दही का दाम मांगेगी। पीपल पथवारी बोली, मेरे पास क्या दाम रखा है, ये पान और धतूरा है, इसको ले जा। बहू ने वही ले जाकर कोठड़ी में रख दिया और डर के मारे कपड़ा ओढ़ कर सो गई। सासू बोली, बहू पैसे ला। बहू बोली, कोठड़ी में रखे हैं। सासू ने कोठड़ी खोलकर देखा तो हीरे मोती जगमगा रहे हैं। सासू बोली, बहू इतना धन कहाँ से लाई? बहू ने आकर देखा तो सच्चे ही धन से भरा हुआ है घर। बहू ने सास को सारी बात बता दी। सास ने कहा, अब की कार्तिक में मैं भी सींचूंगी। कार्तिक आया, सास दूध दही को बेच आती और हांडी धोकर पीपल पथवारी में डाल देती। आकर बहू से कहती, मेरे से दाम मांग। वह कहती, सासू जी कोई बहू भी दाम मांगे, पर सासू कहती, तू मांग। बहू बोली, सासू जी पैसे लाओ। वह बोली, पीपल पथवारी के पास जाकर बैठ गई। पीपल पथवारी ने सास को पान धतूरा बंडिया दे दिया। उसने ले जाकर कोठड़ी में रख दिया। बहू ने खोलकर देखा तो कपड़े में उनमें कीड़े बिलबिला रहे थे, कपड़े बिलबिला रहे हैं। बहू ने कहा, सासू जी यह क्या? सास ने आकर कहा, देखो। बोली, पीपल पथवारी ने बड़ी दो पड़ पीटी है, इसको तो धन दिया, मुझको कीड़ा मकोड़ा दिया। तब सब कोई बोलने लगे, बहू तो सत की भूखी सींचे थी, तू धन की भूखी है। पथवारी माता जैसा बहू को दिया वैसे सबको दिया दीजियो, जैसा सास को दिया वैसा किसी को मत दीजिए। हे महाराज पथवारी माता पथवारी माता की दूसरी कहानी। एक बुढ़िया थी, उसके चार बेटे थे और चार भैंस थी। आया कार्तिक का महीना, अपनी बहुओं से बोली, मैं तो कार्तिक नहाने जाऊं और तुम लोग एक एक भैंस ले लो। एक महीने में आऊंगी और देखूंगी कि तुम में से कौन सी सबसे ज़्यादा घी जोड़ पाएगी। तीनों बहू चालाक थी। छोटी बहू को ना तो दूध बिलोना आता था और ना ही घी निकालना। तीनों देवरानी और जेठानी बोली, अब देखेंगे कैसे करेगी। सासू छोटी से ज़्यादा प्यार करती थी, अब उसको कोई कुछ नहीं बताता था। वह बड़ी भोली थी, वह अपना सारा दूध दही पीपल पथवारी में गिरा देती। महीना पूरा हो गया। तीनों बहुओं ने डिब्बा भर के घी जोड़ रखा था। पथवारी माता से बोली, मेरी सासू आएगी, मैं घी कहाँ से दूंगी? पथवारी माता बोली, तू चार कंकड़ ले जा और जाकर चार डिब्बों में डाल देना। उनका एक एक डिब्बा भरा होगा तो तेरे चार डिब्बे भर जाएंगे। वह चार कंकड़ लेकर चली गई और चार डिब्बों में डाल दिए। उसके चार डिब्बे भर गए। सासू आई, बोली, लाओ अपना अपना घी दिखाओ, किसने कितना जमा किया है। सब बड़ी खुशी खुशी लेकर आई। बोली, अब सास ने इसको डांट पड़ेगी। सबसे छोटी चार डिब्बे लेकर आई। सो बोली, इसने तो कभी जमाया नहीं, बिलोया नहीं, इतना घी कहाँ से लाई? इसके पति ने लाकर दिया होगा। तब वह कहने लगी, मुझे तो बिलोना नहीं आता था, ना ही कोई बताता था, सो मैं तो दूध और दही पीपल पथवारी में सींच देती थी, मुझे पथवारी माता ने दिया है। सब बोली, पथवारी माता के सींचे का इतना धर्म व फल होता है, अगले साल से हम भी सब कार्तिक नहाएंगे और पथवारी माता पीपल सींचेंगे। हे पथवारी माता, बहू को दिया, छोटी को वैसा सबको देना, जो सींचे कहानी सुने उसका सभी की इच्छा पूरी करना। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं, ताकि हम और भी अच्छी अच्छी इस वीडियो आप सभी के लिए लेकर आए। हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब करें, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सभी के साथ शेयर करें। धन्यवाद।